सब सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI daily job update पर। गाइस, जैसे कि आपको पता है कि मैं हमारे चैनल पर हर रोज ITI पास आउट छात्रों के लिए दो से तीन वीडियो ITI से संबंधित सभी प्रकार की जॉब अपडेट लेकर आता हूं, जिसमें हम बात करते हैं ITI से निकलने वाली सभी प्रकार की सरकारी भर्तियों की, सरकारी अप्रेंटिस भर्तियों के साथ साथ अगर किसी बड़ी कंपनी में परमानेंट भर्ती निकल कर आती है ITI पास आउट छात्रों के लिए, तो वो वीडियो मैं आप लोगों को सबसे पहले प्रोवाइड करवाता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं THDC India limited की तरफ से, जो कि एक मिनी रत्न कंपनी है। टेहरी हाइड्रो प्लांट जो है इसकी तरफ से रिक्वायरमेंट निकल कर आ रही है। अप्रेंटिस पर टोटल बारह ट्रेड को यहाँ पर मौका मिला है। ना कोई एग्ज़ाम होगा, ना कोई इंटरव्यू होगा, आप लोगों का जो सिलेक्शन है यहाँ पर मेरिट आधार पर होगा। और इसके लिए अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो तीस दिसंबर रखी गई है, तो आप लोगों को इससे पहले पहले अप्लाई कर देना है। टोटल बारह ट्रेड को यहाँ पर मौका मिला है ITI पास आउट छात्रों के लिए। सौ पदों पर भर्ती निकल कर आई हुई है। तो लेकर चलूँगा आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। वीडियो को शुरू करते हैं, आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा मौका है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग ITI पास आउट हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। साथ ही गाइस, अगर आपने अब तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाकर उसे ज्वाइन कर लो ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकेगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो को अंत तक जरूर वॉच करना। सो गाइस देखिएगा, ये जो फॉर्म है इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है वो तीस बारह दो हज़ार बाईस यानी कि तीस दिसंबर दो हज़ार बाईस रखी गई है। नोटिफिकेशन जारी हुआ है फॉर ITI अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए। यहाँ पर लिखा है THDC India limited a mini Ratna schedule a company invites application from eligible candidate who are having domicile of Uttarakhand for undergoing one year apprentice. यानी कि जो वैकेंसी है ये उत्तराखंड के कैंडिडेट के लिए है। जिन छात्रों ने अपनी ITI उत्तराखंड से की हुई है या वो उत्तराखंड के निवासी हैं तो वो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अदर स्टेट कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है। आप लोगों को आ, मैं पहले ही बता दूं कि यहाँ पर ऑल स्टेट कैंडिडेट जो हैं एलिजिबल नहीं है। ये भर्ती सिर्फ और सिर्फ उत्तराखंड के लिए है। एक साल की ट्रेनिंग आपकी होगी यहाँ पर। अप्रेंटिस एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन के तहत आप लोगों की अप्रेंटिस यहाँ पर होने वाली है। सो गाइस देखिएगा, यहाँ पर computer operator and programming assistant यानी कि कोपा की टोटल छब्बीस पोस्टें हैं टेहरी के लिए, और कोटेश्वर के लिए यहाँ पर पंद्रह पोस्टें हैं कोपा और स्टेनोग्राफर सेक्रेटरियल असिस्टेंट से लेकर के, ठीक है। अगली हम बात करें वायरमैन के लिए पाँच पोस्टें हैं, फिटर के लिए सात पोस्टें टेहरी में हैं और पाँच पोस्टें कोटेश्वर में हैं। इलेक्ट्रीशियन के लिए उन्नीस पोस्टें टेहरी में हैं और आठ पोस्टें कोटेश्वर में हैं। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए चार पोस्टें दोनों जगह हैं, चार चार पोस्टें। वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए दो पोस्टें हैं, मैकेनिक डीजल के लिए दो, मैकेनिक मोटर व्हीकल जो एम एम वी आप लोगों का ट्रेड होता है उसके लिए दो पोस्टें हैं। इसके बाद हम बात करें मैकेनिक अर्थ मूवर्स के लिए यहाँ पर दो पोस्टें हैं, mechanic R M of heavy vehicles के लिए दो पोस्टें हैं और mechanic R M of vehicles के लिए तीन पोस्टें हैं। टोटल यहाँ पर सौ पोस्टें निकल कर आ रही हैं टेहरी से, सौ पोस्टें टेहरी से हैं और थर्टी फाइव पोस्टें जो हैं कोटेश्वर से हैं। इस तरह से यहाँ पर वन थर्टी फाइव पोस्टें आप लोगों के लिए निकाली गई हैं, जिसमें हम बात करें कि कौन अप्लाई कर पाएगा, तो सबसे पहली बात है कि आप ITI पास आउट होना चाहिए, रेगुलर होना चाहिए। दूसरी बात है आपकी जो ITI है 2018 से लेकर के 2022 तक में कंप्लीट हो गई होनी चाहिए, ठीक है। एज रिलैक्सेशन की बात करें अगर यहाँ पर तो एससी एंड एसटी को जो मिलता है तीन साल, पाँच साल का मिल जाता है और ओबीसी कैंडिडेट को यहाँ पर तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को दस साल का यहाँ पर मिल जाता है। एक साल की आपकी ट्रेनिंग होगी। आगे अगर हम बात करें एज लिमिट 18 से 30 साल यहाँ पर रखी गई है, जिसमें आप अगर S C S T candidate हैं तो आप आ, आप इसमें पाँच जोड़ लिए यानी पैंतीस हैं, और ओबीसी कैंडिडेट हैं तो तीन जोड़ लीजिए यानी कि थर्टी थ्री है। आगे हम बात करें ट्रेनिंग एक साल की रहने वाली है। जो लोग उत्तराखंड से निवासी हैं वही इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। और ये भर्ती इसलिए डालनी पड़ी गाइस क्योंकि भर्ती तो कहीं ना कहीं ITI पास आउट छात्रों के लिए ही थी और वन वन थर्टी फाइव पदों पर वैकेंसी थी। एक थर्मल पावर प्लांट है उसके तहत वैकेंसी थी, तो ITI पास आउट छात्रों को इससे बहुत लाभ होने वाला है। और थोड़ा सा ये रहा कि ऑल स्टेट कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है, अगर ऑल स्टेट कैंडिडेट एलिजिबल होता तो काफ़ी अच्छा रहता। आगे हम देखें सिलेक्शन जो होगा आप लोगों का, no interview, the eligible candidate will be shortlisted on the basis of merit round, basis of marks obtained in respective trade ITI examination. ITI की मार्कशीट के आधार पर आप लोगों की जो है यहाँ पर मेरिट बनेगी। इसके बाद हम देखें कि सबमिटेड फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स, आप लोगों को कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इसमें लगाने हैं, तो दसवीं की marksheet, ITI marksheet, proof, date of birth का प्रूफ जिसमें आप दसवीं की मार्कशीट लगा दीजिए, caste certificate, caste certificate, certificate of physical disability, character certificate, certificate of project affected family, project affected area से हैं तो आप लोगों को इसके लिए भी यहाँ पर रिजर्वेशन मिलने वाला है। आधार कार्ड मैंडेटरी है लगाना, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर देना होगा। अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर ही रखा होगा जहाँ तक मुझे लगता है। अगर आप मेरे चैनल से सब्सक्राइब हैं, सब्सक्राइबर हैं तो मैंने आप लोगों को कई बार बता दिया कि अगर आपने अब तक अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो तुरंत कर लो भाई, वो रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें भी चाहिए और हर वैकेंसी में चाहिए होते हैं। इसके बाद हम बात करें जिन छात्रों का ITI 2018 से 2022 तक पास आउट हो गया है वही इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। आगे अगर हम देखते हैं तो आप लोगों को क्या करना है, ऑफिशियल इसकी साइट का जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाना है। वहाँ पर जाने के बाद आप लोगों को अप्लाई करने के लिए अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर देना है। And mention the number application, without registration number no candidate will be engaged at apprenticeship training. यहाँ पर जाना है, अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। Applying in THDC for apprenticeship training, candidate are required to download the application format available on THDC website. जो लिंक मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे रहा हूँ वहाँ पर जाकर के आप लोगों को फॉर्म डाउनलोड कर लेना है। इसका ऑफलाइन फॉर्म है, उसको अप्लाई करेंगे आप। तो मैं आपको बता दूं, आप सोचेंगे कि फिर अप्रेंटिसशिप पोर्टल का रजिस्ट्रेशन क्यों काम आएगा, तो यहाँ पर जब आप फॉर्म को फिल करेंगे गाइस तो आप लोगों से वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मांगे जाएंगे अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर, जो रजिस्ट्रेशन नंबर होते हैं वो, इसलिए आपको वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा।
देन आपको डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगा वहाँ से फॉर्म में डाउनलोड कर लेना है। फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद फॉर्म को फिल करना है। Application for trade apprenticeship on the envelope and send by post following address, आप लोगों को उसके ऊपर लिख देना है application for for trade apprentices 2022। Then आपको बाई पोस्ट सेंड करना होगा ये, ठीक है। फॉर्म जो है बाई पोस्ट सेंड करना है A G M H R and A T H D C India limited administrative building Bhagirathpuram Bhagirathpuram Tehri Garhwal चौबीस इक्यानवे चौबीस यहाँ का पिन कोड है। इस पर आप लोगों को ये सेंड कर देना है। Application received after closing date, यानी कि तीस के बाद अगर आप लोगों का फॉर्म पहुँचता है तो आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट माना जाएगा। तो गाइज़ जल्दी कीजिएगा, इसकी जो लास्ट डेट है 30 दिसंबर 2022 रखी गई है। ITI पास आउट छात्रों के लिए जो कि उत्तराखंड के निवासी हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। 135 पदों पर पोस्ट है। जैसे ही अगली वैकेंसी निकलेगी ITI पास आउट छात्रों के लिए सरकारी भर्ती ऑल इंडिया एलिजिबल कैंडिडेट के लिए मैं जल्दी लेकर आऊँगा। जो भी vacancy ITI pass out छात्रों के लिए आएगी, चाहे वो परमानेंट सरकारी भर्ती हो या किसी प्रकार की अप्रेंटिस भर्ती हो, ITI पास आउट छात्रों के लिए हमारे चैनल पर सबसे पहले लेकर आता हूं। तो अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। साथ ही गाइस अगर आपने अब तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाकर उसे ज्वाइन कर लो ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकेगी। बाबा दोस्तों, लव you, take care, जय हिंद, जय भारत।